हलो फ्रेंड्स आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने चानल जी आर के वीडियो में यदि दोस्तों मेरे चानल आपको अच्छा लगता है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए और लड़ेस्ट अप्रेट के लिए बेल आइकोन के उपर क्लिक कीजिए हाई फ्रेंड्स माइन इस गवरो एन वेल्कम बैक टू जी आर के वीडियो तो फ्रेंड्स अभी तक कि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बाजू में जब बेल आइकोन आएगा उसे भी जरूर क्लिक कर दीजिए क्योंकि कोई भी वीडियो में अप्लोड करूँगा तो उसका नौटिपिकेशन सबसे पहले फ्रेंड्स आपको मिलता रहे तो फ्रेंड्स मैंने बहुत से ऐसे अप्लिकेशन यहाँ पर आपको बताये थे कि आप किस तरह से इंस्टन पर्सनल लोन ले सकते जो रियल में फ्रेंड्स वर्किंग है बढ़िया अप्लिकेशन से जो आपको इंस्टन लोन दे रहे यहाँ पर कुछ भी ने सिंपल ही आपको पैन काड अधर काड और कुछ बैंक डेटेल यहाँ पर फिल अप करना होगा उसके बेस पे आपको यहाँ से लोन मिल जाएगा ठीक है लेकिन फ्रेंड्स यहाँ आपको इलिजिबिलिटी के उपर डिपेंड होता है कि आपको कितना लोन देना चाहिए तो यह कंपणी का कैलकुलेशन होता है सबसे पहले जब भी आप यहाँ पर पैनकाड अधरकाड फिल अप करते है ठीक है अफ्लोड करते तो आपको यहाँ पर आपकी इलिजिबिलिटी निकल दीगे आपको कितना लोन देना चाहिए तो कोई भी application सबसे start में तो इतना loan amount नहीं देंगा friends देते हैं तो ये short amount से शुरुआत करते हो भी short period के लिए लेकिन जैसे जैसे आपका यहाँ पे credit बनता जाएगा आपको यहाँ से loan मिलता जाएगा friends तो friends आज भी मैं आपको ऐसे side से मिलाऊंगा जो आपको instant personal loan देता है ठीक है आपको यहाँ पे 10 लाग तक के भी loan मिल सकता है friends यह salary के लिए भी है उसके बाद में friends यहाँ पे self-employed भी loan ले सकते है ठीक है और यहाँ पे simply friends कुछ भी नहीं करना है आपको pan card, other card और कुछ bank detail यहाँ पे fill up करना है और आपको यहाँ से loan मिल जाएगा वो भी reasonable rate में ठीक है तो चलो शुरू करते है friends तो friends यही वो side है जो आपको instant personal loan दे सकती है यहाँ पे यह loan 25,000 से लेके आपको 10,000,000 तक के यहाँ पे loan मिल जाएगा friends तो यह जो side का link है यह मैं मेरे video के description में दे दूँगा तो आप please वहाँ से जाके down इसे open कर सकते है ठीक है direct यह site के उपर आप आ जाएगे उसके बाद में friends यहाँ पे self-employed के लिए भी यह loan देता है उसके बाद में salary के लिए भी यह loan application देता है ठीक है उसके बाद में देखे यहाँ पे 50,000 से लेके 25,000,000 तक के आप loan ले सकते friends यहाँ पे 10.99% से लेके 35.99% तक के आपको rate of interest यहाँ पे लग सकता है यह friends आपके risk के ऊपर company के risk के ऊपर depend होता है याणि कौन से customer को कितना rate of interest देना है generally तो friends यह आप ज़्यादा amount long dinner के लिए लेते हैं तो आपको rate of interest यहाँ से कम लगेगा ठीक है यह आप short amount short period के लिए लेते हैं आपको यहाँ पे rate of interest ज़्यादा pay करना पड़ेगा उसके बाद में friends इन्हों ने बोलाए कि यह 12 months से लेके 16 months तक के आपको loan दे सकते हैं तो इसका मैं पूरा detail आगे आपको बता दूँगा कि आपका interest कितना जा रहा है आपको कितना यहाँ पे processing fee कटेगा ठीक है आपके bank account में कितना पैसा जमा होगा तो चलो फिर से एक बार इसे मैं अभी आगे कर देता हूँ देखिए friends यहाँ पे इन्हों दिया है कि यह पूरा का पूरा आपको online application यहाँ पे submit करना होता है सबसे पहले तो ठीक है उसके बाद में यहाँ पे friends देखिए यह अभी आपका bank statement आपको यहाँ पे submit करना होता है ठीक है यहाँ पिर नहीं है तो आप आपके PDF फाइल भी यहाँ पे 6 months की PDF फाइल आप यहाँ पे upload कर सकते है उसके बाद में friends थर्ट स्टेप में देखिए यहाँ पे choose your loan term आपको यहाँ पे कितने दिन के लिए loan चाहिए ठीक है यहाँ पे थर्ट स्टेप में आपको select करना है उसके बाद में friends जैसे यहाँ पे आप तीनों स्टेप complete कर लेते हैं उसके बाद में देखिए you are done get the money in your bank account as early as tomorrow जलसे जलस आपको यहाँ से amount मिल जाएगी आपके bank account में लेकिन देखिए friends यहाँ पे इन्होंनी कुछ description आपको बोला है कि यहाँ आप 2,00,00 रुपई का loan यहाँ से लेते हैं तो आपको कितना interest यहाँ पे लगेगा और कितना amount आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा उसके बाद में processing fee आपको 2.5% यहाँ पे लगेगी ओभी 3 साल के लिए आणि आप 2,00,00 रुपई का loan 16.60% से यहाँ पे 3 साल के लिए ले रहे जिसमें आपको processing fee 2.5% डिड़क्ट होके आएगी तो दिखे यहाँ पे इन्होंने इसका बाइफर्गेशन भी दिया हुआ है कि आपकी 5,000 रुपई 2,00,00 में से processing fee deduct हो जाएगी और आपके bank account में friends यहाँ पे 1,95,000 ती आपके account में आएगे और friends यह 2,00,00 की monthly EMI जो है friends आपको 7,091 रुपई आपको monthly EMI यहाँ पे आएगी जो आपको 3 साल तक के continue pay करना हो है ठीक है यह दिया आप इसका calculation करते है तो total friends आपको 3 साल में 2,55,260 रुपई आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा तो 55,260 रुपई यह आपका 3 साल में total interest यहाँ से जाएगा friends ठीक है यह सभी calculation इन्हों ने यहाँ पे clear कर दिया है तो कोई hidden यहाँ पे नहीं है friends यह जो side है बढ़िया side है यह पूरा आपके सामने freely आपको पूरा totally इन्हों ने calculation करके दे दिया है देखिए friends यहाँ पे 55,260 रुपई आपको यहाँ पे 3 साल में जा रहे तो आपको साल में 18,425 रुपई आपके यहाँ से interest जा रहा है ठीक है तो देखिए friends यहाँ ने कुछ इनका eligibility criteria भी यहाँ पे दिया हुआ है जहाँ से आपको पूरा clear हो जाएगा कि आपको यहाँ पे apply करना है या नहीं करना है देखिए friends यहाँ पे 21 साल से लेके 57 साल तक कि आप यहाँ से loan ले सकते हैं और उसके बाद में यहाँ पे आपको 18,000 रुपई आपका monthly income होना जरूरी है उसके बाद में यह दि आपने कोई पुराना loan लिया है तो लास 24 months में कोई default यहाँ पे नहीं चाहिए या फिर कोई आपका check bounce नहीं चाहिए यह दि आपके loan regular चालू है पुराने तो ही आप यहाँ पे apply कीजिए अधर्वाइज आपका loan यहाँ से reject हो जाएगा उसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए एक सबसे बड़ा criteria यह application का यह है कि यहाँ पे इन्होंने दिया है कि यह कुछी location पे अभी currently working है यू must be residing in दिल्ली NCR, बैंगलोर, पुने, चेन्ने, मुंबई, हैदराबाद, जैपूर, अयमदाबाद और कोलकाता यदि आप ये city से बिलोंग करते हैं तो eFriends यहाँ पे apply किजिए, otherwise आप apply मत किजिए, नहीं तो फिर आपका application प्रोसेस नहीं होगा आपको कौन से कौन से document यहाँ पे upload करना है, मैंने 3 step तो आपको पहले यहाँ पे बता दिया था कि यह 3 step में working करता है यहाँ पे दिखिए, इनका कुछ, जैसी आप form fill up कर लेते हैं, उसके बाद में यह है first step, second step में आपको आपका bank statement upload करना है और third step में आपको आपका loan का tenor यहाँ पे choose करना है, ठीक है उसके बाद में friends, यहाँ पे दिखिए, जैसी आपको यहाँ से अपरोल मिल जाएगा उसके बाद में आपको यह document यहाँ पे submit करना है, जिसमें other card, pancard, for check from your salary account, current address proof और permanent address proof जैसे यह document आप यहाँ पे submit कर देंगे friends, आपको यहाँ पे instant उसके second day में ही आपको यहाँ से amount मिल जाएगा, ठीक है देखिए यह customer का यहाँ पे feedback है, जो मैं आपको अभी बता रहाता कि यह जो side कितनी genuine है और कितना यहाँ पे real काम होता है ठीक है, आप यह सभी feedback यहाँ से पढ़ सकते हैं, तो इसी तरह friends, साइट काम करता है, प्लीज आप यह site पे एक पार आके apply कर दीजीए, आपको यहाँ से जरूर लोन मिल जाएगा तो friends, मैं ऐसे हमेशा आपके लिए कुछ useful वीडियो आपके लिए लाती रहता हूँ, तो प्लीज यह channel को subscribe कर दो, यह आपको यह वीडियो पसंद आया, तो आप इसे like भी जरूर कर दो, जादा से जादा आपके friends और relative के साथ में share करो, क्योंकि उनको भी alone की जरूरत होगी friends तो इसी तरह, मैं हमेशा आपके लिए कुछ न कुछ लेते लेके आऊंगा friends, तो आज की लिए इतना ही, चलो, good bye, good night